हेलो दोस्तों welcome back to our channel Seekho CA Student. आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ basic of Excel transpose. Transpose function का कैसे यूज़ करना है। Transpose फंक्शन की शॉर्टकट की है alt E S. Alt E S आपको यूज़ करना है। Transpose फंक्शन सिंपली क्या होता है, आपको अगर वर्टिकल डाटा दे रखा है, जैसे सिंपली आपको ये दिख रहा होगा मंथ दे रखे हैं, स्टोर्स दे रखे हैं, प्रोडक्ट कोड दे रखे हैं, सेल्स एंड यूनिट दे रखे हैं। आप इस डाटा को, वर्टिकल डाटा को आप चाहते हो कि वो हॉरिजॉन्टली आ जाए, हॉरिजॉन्टली आ जाए, सिंपली हॉरिजॉन्टल वे में आ जाए, तो you have to just use the function of transpose. तो ट्रांसपोज की शॉर्टकट की है alt E, alt E S E, alt E S E. तो simply alt E S E दबाएंगे आप तो आपका ट्रांसपोज फंक्शन ओके करेंगे। जैसे ही आप ओके करेंगे करेंगे तो आपका ये ट्रांसपोज फंक्शन वर्क करने लग जाएगा। आप देखेंगे आपका जो डाटा वर्टिकल था वो हॉरिजॉन्टल में चेंज हो गया। एंड then, uh, अगर आपको जैसे कि जैसे ये हॉरिजॉन्टल डाटा है, अब आपका हॉरिजॉन्टल डाटा बन गया, इसको वर्टिकल चाहते हो आप, इस हॉरिजॉन्टल डाटा को आप चाहते हो कि वर्टिकल हो जाइए, तो फिर आप ट्रांसपोज फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। Alt E S E, alt E S E आपने यूज़ करना है। आपका simply alt E S E use करेंगे, आपका ये सिंपली हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में चेंज हो जाएगा। अगर आप चाहते हो पूरा का पूरा डाटा, जो ये मेरा पूरा डाटा है, इसको मैं पूरा चाहता हूँ ये वर्टिकल वे में हॉरिजॉन्टल वे में हो जाए, मंथ ऐसे आ जाए, स्टोर्स ऐसे आ जाए, तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, मैं आपको साइड में करके दिखाता हूँ। देखिए आप, मैंने ऑल्ट ई एस ई दबाया तो आपका सिंपली ट्रांसपोज फंक्शन जैसे ही वर्क करता है वो वही क्या करा उसने, हॉरिजॉन्टल डाटा को, मतलब जो मेरा डाटा था मतलब उसको हॉरिजॉन्टल वे में कर दिया, वर्टिकल डाटा को हॉरिजॉन्टल वे में कर दिया, सारे कॉलम्स में आ गए जो जैन रोज़ वगैरह में थे तो वो चेंज हो गए, मतलब रोज़ में आ गए, सॉरी कॉलम्स में थे वो जैन वगैरह, जैन फैब मेरे मंथ कॉलम्स में थे तो वो रोज़ में आ गए। सिंपली आप देख सकते हैं कि हम ट्रांसपोज का यूज़ करके अपना डाटा को वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल और हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल बना सकते हैं ईजी। क्योंकि आप कॉपी पेस्ट करते हो तो आप देखते हो वही सेम फॉर्मेट, वर्टिकल है तो वर्टिकल पेस्ट होगा, हॉरिजॉन्टल तो हॉरिजॉन्टल पेस्ट होगा, तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते हो। ट्रांसपोज फंक्शन का आप यूज़ करके उसको चेंज कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं मैंने फिर से करके दिखाया, आपका वर्टिकल था हॉरिजॉन्टल हो गया, ठीक है। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरी ये फॉर्मेट ना कॉपी करके वो वैल्यू कॉपी करे, मतलब कि मेरे को ये लिखा हुआ मिले, तो मैं वैल्यू का यूज़ करता हूँ। ऑल्ट ई एस वी दबा के फिर उसके बाद मैंने ई दबाना है, alt E S V, V दबा के फिर मैंने ई दबाना है। ई दबा के जैसे मैं ओके करूँगा, ओके करूँगा, मेरा जो ये सिर्फ वैल्यू वैल्यू कॉपी होगी, आप देख सकते हैं सिर्फ वैल्यू कॉपी होगी। जैसे ओके किया, देखो आप वैल्यू कॉपी हुई है, ना कि मेरा फॉर्मेट कॉपी हुआ। मेरे को सिर्फ वैल्यू चाहिए थी, मंथ चाहिए था, स्टोर्स चाहिए था, उसका फॉर्मेट नहीं चाहिए था। Thank you so much and have a nice day.